हेलो एवरिवन, जिस तरह का घटना यूएस कैपिटल में हुआ है, वो विश्चु के डेमोकरिटिक पावर के खिला बहुत ही बढ़ा चोट है। इस तरह के घटना के बाद नॉन डेमोकरिटिक सोच वाले लोग या फिर देशों को और ज़्यादा ताकत मिलेगा। और यह हमारे भविसी के लिए कहीं से भी अच्छा नहीं है। डेमोकरिटिक कमजोर होने का मतलब है हमारे और आपके सारे अधिकावों में कमी आना। इसका सिंपल एक्जामपल चाइना है। चाइना का सबसे बड़ा बिजनसमेन जैक मा ने चाइनीस कम्मिनिस पार्टी के खिलाब थोड़ा क्या बोला वो दो महिने से गायब है। यही होता है जहां डेमोकरिसी ना हो। यह यूएस के इतियास में पहली बार हुआ कि जब कैपिटल हॉल में कॉनफर डेट फ्लेग दिखाई दिया हो। इसको लेके यूएस में गंभीर आलोजना हो रहा है। कहां जा रहा है कि जो सिबिल वार के दोरा नहीं हुआ वो अब हो गया। इस कॉनफर डेट बेटल फ्लेग का सारा कहानी आज डीटेल में समस्ते हैं। आफ वीडियो को अन तक देखें बिना स्किप किये और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जैसा कि ट्रम्प समर्थकों ने गुदवार को यूएस केपिटल पे हमला किया। इस पूरे परदर्सन के दोरान एक परदर्सन कारी की छबी ने सबका ध्यान अपनी और आकर सिद कर लिया। क्यूंकि यह पहला मौका था जब कैपिटल हॉल के अंदर कॉनफर डेट फ्लेग दिखाई दिया हो। यह फ्लेग बताता है वाइट सुप्रिमेसी मतलब गोरे लोगों का बर्चस और जो गोरे नहीं है उसका राजनितिक और समाजिक बहिसकार। कॉनफर डेट फ्लेग की उत्पत्ती 1861 में अमेरिका के ग्री युद्ध के दोरान हुई थी। लेकिन अभी इस घटना ने यह दिखा दिया कि स्वेट और और स्वेट लोगों के बीच खाई पैदा करने की कोशिज फिर से जोर पकड़ रही है। इस पे युएस के होने वाली उपराश्ट पती कमला हैरीस ने कहा कि युएस का कानून समान नयाय नहीं करता लोगों के बीच। इसलिए हमें कानून में बड़े बदलाव की जवरत है। यह कॉन्फर डेट बेटल फ्लेग कहां से आया इसके बारे में जानते हैं। इस फ्लेग ने अमेरिका के साथ दक्षिनी कॉन्फरेट इस्टेट का परतिनी दिद्ध किया जो 1861 में अब्राहम लिंकन के राष्टपती के रूप में निर्वाचन के बाद यूनियन से अलग हो गई थे। बाद में चार और राज इसमें जुड़ गए यह ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि लिंकन स्लैब लेवर यानि दास जिसमें मैक्सिमम और स्वेट लोग थे उसे बैन करने के फेवर में थे। लेकिन दक्षिनी राज जो स्लैब लेवर पे बहुत ही जाता निर्वर थे उन्हें लगा कि यह उनके अधिकारों का हनने और इसका परिणाम हुआ यूएस में भायानक सिबिल गौर जो 1861 से 1865 तक चला और इस यूद में कॉन्फरडेट राज्यों की हार हुई यह ग्री युद्ध अमेरिका का सबसे घातक और महगा युद्ध राये जिसमें लगबग 6,20,000 सेनिकों की मौत हुई थी और लाखों लोग घायल हुए उसके बाद साउथ एरिया का बड़ा भाग खंडर में बदल गया जहां सिर्क मौत की ही आहट थी 1862 में जब यह युद्ध चल रहा था लिंकन ने गुलामाओं को कॉन्फरेट इस्टेट से मुक्त करने के लिए एक प्रारंभिक मुक्ती घुसना जारी किया यह प्रस्तावना अमेरिका में स्लेबरी को खत्म करने के में निरनाया घुमी का निवाया 1865 तक 1886 हज्जार के करीब छोड़ा गया और स्वेत गुलाम ने यूनियन आर्मी को जोइन कर लिया सिविल वार्म खत्म होने के बाद भी या कॉन्फरेड़ेट फ्लेग चर्चा में बनते रहा है यूएस में और आज तक बनते रहता है युद्ध समापती होने के लगबग एक दसक बात तक यूएस मिलिटरी ने साउथ के बड़े हिस्से पे कबजा कर लिया पुनर निर्मान के नाम पर और उसे यूनियन का पार्ट बना दिया इसी सब बज़ा से गोरे लोगों में नाराजगी भर गया और वो अभी भी कितने लोगों में भरी हुई है क्यूकि गोरे लोगों को लगता है कि उनके अधिकार का हनन हुआ सिविल वार के बाद या फ्लैग कॉन्फरडरेट इस्टेट के हार के कारण के रूप में दिखाय गया लेकिन सदी के अंत तक या कॉन्फरडरेट इस्टेट के मारे गए लोगों के सम्मान का परतीक बन गया अब आते हैं बीसमी सताबदी में 1948 में हुआ ये कि डेमोक्रेटिक पार्टी में स्प्लिट हुआ और एक नए पार्टी का निर्मान हुआ जिसका नाम था डिक्सी क्रैट ये लोग चाहते थे कि यूएस में नसली भी अलगावबाद बना रहे इसलिए ये लोग उस समय के प्रेसिडेंट हैरी एस्टुमन के खिलाब थे क्यूंकि प्रेसिडेंट चाहते थे कि अफरिकन अमेरिकन को सारे अधिकार मिले इसलिए उस समय के एलेक्सेंट कंपेन में कॉन्फरेट फ्लैक का जम के इस्तिमाल हुआ था इसके बाद सिविल राइट मूब्मेट ने जोर पकड़ लिया जिसमें इस कॉन्फरेट फ्लैक सबसे परवावसाली था 1956 में जॉर्जिया इस्टेट ने अपने फ्लैक को फिर से डिजाइन किया ताकि उसमें कॉन्फरेट बैटल फ्लैक को इंकलूड किया जाए 1962 में साउथ कैरोलीना ने कोलंबिया के कैपिटल बिल्डिंग के ऊपर कॉन्फरेट फ्लैक लगा दिया अभी हाल में ही इस फ्लैक ने हंगामा मचाया था जब 2015 में 21 साल के स्वेत लड़के ने साउथ कैरोलीना के चार्ल्स्टन में एक चर्च में सामूई गोली बारी की जिसमें 9 एफ्रिकन अमेरिकन्स मारे गए थे देखो इस तरह से रंग जाती धर्म के नाम पर हत्या करना या फिर डेमोकरसी को कमजोर करना कहीं से भी विस्व हित में नहीं है एक साथ मिलके ही आगे बढ़ा जा सकता है मिलते हैं अगले वीडियो में थेंक यू